तो दोस्तों, आज हम बनाएँगे heeng vala aam ka achar. ये बहुत ही स्वादिष्ट बनता है, चटपटा बनता है, खाने में बहुत अच्छा लगता है। और इस अचार को आप पूरे साल के लिए प्रिजर्व करके रख सकते हो। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप? उम्मीद करती हूँ अच्छे ही नहीं, बहुत ही अच्छे होंगे। तो देर न करते हुए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। तो क्वांटिटी अपने ज़रूरत के हिसाब से आप रख सकते हो। तो देखिए, ये kachchi amiya है, ये देसी अमिया है। तो देसी अमिया से ही ये अचार बनाएं। तो ये देखिए, मैंने छः सात अमिया ली हुई है। इसको एक घंटे के लिए पानी में भिगो दिया था और अब इसको हम पानी से निकाल लेते हैं। इसके बाद हम क्या करेंगे, फ़ैन के नीचे रख देंगे या आप थोड़ी देर के लिए धूप में रख दो, जिससे कि इसमें पानी बिल्कुल ना रहे। अच्छे से कपड़े से पोंछ लें। इसके बाद इसको रख दें और आपको इस तरीके से कड़ी कड़ी अमिया लेनी है, ज़्यादा दिन की रखी हुई अमिया से ना बनाएं। तो देखिए, ये अच्छे से इसको मैंने पोंछ लिया और थोड़ी देर के लिए मैंने फ़ैन के नीचे रख दिया था, जिससे कि इसका पानी बिल्कुल अलग हो जाए। मैंने इसके ऊपर का कैप जो था वो नहीं हटाया और अब हम इसको छील लेते हैं। आप चाहें तो बिना छिला भी इसका अचार बना सकते हो, लेकिन हम इसको छील करके बनाएंगे। तो देखिए, कुछ इस तरीके से हमें छील लेना है और ये झटपट अमिया छील करके तैयार हो जाती है। और इस तरीके से हमें इसको कट कर लेना है। इसमें जार पड़ा हुआ है, इसलिए बहुत बढ़िया पीसेस इसके नहीं बनते हैं, कुछ इस तरीके से बनते हैं। तो इसकी गुठली जो है वो हम अलग कर देते हैं और इसको दाल में डाल सकते हैं या सुखा लें। आप देख सकते हो कि अम्बिया को मैंने कुछ इस तरीके से कट कर लिया और ये ताज़ी बिल्कुल अम्बिया है। और गुठली को हम अलग कर देंगे और इसको धूप में सुखा लेंगे या दाल में इसको डाल सकते हो या सब्जी में डाल सकते हो। अब चलते हैं अगले प्रोसेस की ओर। एक बर्तन लेते हैं और इसमें हम ये kairi को डाल देते हैं। तो इनको मैंने सुखाया नहीं है, पहली अम्बिया को हम थोड़ी देर के लिए धूप में रखा था। तो अब हम क्या करते हैं कि देखिए, मैंने डाल दिया और अब इसमें हम डालेंगे नमक। तो मैंने देखिए आधा चम्मच जितना ये नमक लिया, इसको इसमें डाल दिया। बढ़िया से इसको मिक्स कर लेते हैं कुछ इस तरीके से और ढक करके इसको रात भर के लिए हम रख देते हैं। तो शाम को हम ये काम कर रहे हैं जिससे कि रात भर में ये अच्छे से बढ़िया से हो जाए। सुबह हम चेक करते हैं तो देखिए, इसने पानी अपना छोड़ दिया है अम्बिया ने और ये कुछ इस तरीके से हो गई है। और अब हम क्या करते हैं, देखिए कितना पानी इसने छोड़ा है और इस पानी को हमें अलग कर लेना है क्योंकि ये हमें आगे काम में आएगा। तो बस देखिए, मैंने इसको कुछ स्ट्रेनर लिया, स्ट्रेनर में ही इसको हम निकाल लेते हैं अम्बिया को। आप देसी अमिया से ही बनाएं, जो आम वाली अमिया आती है कलमी अमिया, उससे ना बनाएं। देसी अमिया से ही बढ़िया अचार बनता है, चटपटा खट्टा बनता है।
तो देखिए पानी को मैंने अच्छे से निकाल लिया इस और अमिया अलग कर ली है। थोड़ी देर के लिए इसमें हम रख देते हैं जिससे कि इसमें पानी बिल्कुल ना रहे। और अब हम क्या करेंगे कि इस पानी को अलग रख देते हैं। इसका हमें आगे काम आएगा पानी, इसलिए इसको फेंकना नहीं है, इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें। तो अम्बिया को हम क्या करते हैं कि थोड़ी देर के लिए इसी तरीके से रख देते हैं जिससे कि इसका स्ट्रेनर में, जिससे कि इसका पानी पूरा निकल जाए। तो ये हम अलग दूसरे बर्तन में रखेंगे। तो इस तरीके से रखने से क्या होता है कि इसका पानी पूरा निकल जाएगा और ये सूखी सी अमिया हो जाएगी। और अब मैंने एक ट्रे ली है, आप चाहें तो साफ़ कपड़े में भी इसको फैला सकते हो। मैंने थोड़ा सा अचार बनाया है, आप ज़्यादा यदि बना रहे हो तो कपड़े में फैला दें। तो बस इस तरीके से ट्रे में इसको हम फैला देते हैं और इसको हम एक डेढ़ से दो घंटे तक हमें धूप में रखना है, जिससे कि ये थोड़ा सा इसका पानी मर जाए और बढ़िया से ये अचार बनाने के लिए तैयार हो जाए। तो आप इस तरीके से यदि अचार बनाओगे तो आपका अचार कभी भी ख़राब नहीं होगा। आप देख सकते हो कि दो से ढाई घंटे में बढ़िया सी अम्बिया कुछ इस तरीके से सूख गई है। आजकल गर्मी बहुत पड़ रही है तो झटपट ये सूख करके इस इस तरीके से अचार बनाने के लिए तैयार हो गई है। अब हम क्या करते हैं, एक बर्तन लेते हैं और इसमें इस अम्बिया को डाल देते हैं। इसमें बहुत ज़्यादा मसाले नहीं पड़ते हैं, थोड़े ही मसाले पड़ते हैं। तो इसमें आधा चम्मच जितना हम नमक डाल देते हैं, क्योंकि मैंने पहले भी नमक डाला हुआ था, इस बात का आप ध्यान रखें। वैसे अचार में थोड़ा सा ज़्यादा नमक ही पड़ता है। चौथाई चम्मच जितना हम इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे, इससे इसका कलर बहुत बढ़िया आएगा और देखने में भी अच्छी लगेगी, साथ में खाने में स्वादिष्ट बनेगी। अब इसमें हम एक चम्मच भर करके इसमें हम डाल देते हैं कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। ये थोड़ा सा तीखा होता है, साथ में इससे कलर बहुत अच्छा आता है। पर यदि आप चटपटा खाना पसंद करते हो तो देसी जो लाल मिर्च होती है उसका पाउडर इसमें डाल सकते हो। अब जो ये पानी मैंने रखा था, अलग रख दिया था, तो इसमें हम एक चम्मच जितनी भर करके हींग डाल देते हैं। ये क्योंकि ये हींग का अचार है और इसमें हींग ज़्यादा थोड़ी डाली जाती है। बढ़िया से इसको मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद हम देखिए इसमें डाल देंगे। इससे क्या होगा कि ये हींग का अचार है, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा। साथ में पूरे साल भर तक का आप इसको रख सकते हो और खा सकते हो। तो देखिए मैंने पूरी हींग इसमें डाल दी और भर कर के चम्मच डाला था। आप इसमें हींग थोड़ी सी ज़्यादा डालें क्योंकि ये हींग का ही अचार बनता है। तो बढ़िया से देखिए मैंने इसको निकाल दिया और बढ़िया से इसको मिक्स कर देते हैं कुछ इस तरीके से। ये अचार बहुत झटपट बन जाता है और खाने में बहुत ही चटपटा स्वादिष्ट लगता है। जो लोग ज़्यादा चटपटा खाना पसंद करते हैं या खट्टा खाना पसंद करते हैं, इस हिसाब से इसको खा सकते हैं। अब हम क्या करते हैं कि इसको रात भर के लिए इसी तरीके से रख देते हैं। अभी हमें जार में इसको नहीं रखना है, इस बात का ध्यान रखें। इसलिए प्लीज़ पूरा वीडियो देखें कि मैंने ये अचार किस तरीके से बनाया है।
तो अब हम सुबह इसको चेक करते हैं तो देखिए कुछ ये अचार इस तरीके का हो गया है, बहुत ही बढ़िया बना है। तो इस तरीके से आप इसको अचार बना सकते हो, लेकिन साल भर के लिए इसको रखना है तो एक काम हम और करेंगे इसमें। तो इसमें हमें एक चीज़ और डालनी है, वो है विनेगर। आप देख सकते हो जो जो नूडल्स में डाला जाता है, चाउमीन जिसे बोलते हैं, उसमें ये डाला जाता है, ये वही विनेगर है। और इससे आप साल भर के लिए ये अचार स्टोर करके रख सकते हो, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो देखिए इसमें हम भर भर के दो चम्मच, ढाई चम्मच जितना हम विनेगर डाल देते हैं। इससे खटास अच्छी आती है, साथ में चीज़ ख़राब नहीं होती। ये आप यदि डाल देंगे तो आपका अचार सालों साल चलेगा, ख़राब नहीं होगा। बढ़िया से इसको मिक्स कर लेते हैं। और आपको ये जो सूखी सूखी थोड़ी सी अमिया लग रही है, ये जब हम इसमें विनेगर डाल देते हैं, थोड़ा सा ये पानी छोड़ेगी तो उसमें ही अच्छे से गल जाएगी। तो आप देख सकते हो कि हमारा बढ़िया सा अचार कुछ इस तरीके से ये बन कर के तैयार हो गया है। आप इस तरीके से कम या ज़्यादा अपनी ज़रूरत के हिसाब से बना सकते हो और इसको रख सकते हो। अब हम एक बर्तन में इसको रख देते हैं कुछ इस तरीके से। तो आपको क्या करना है कि जब भी अचार को रखें तो दाब दाब कर उसको अच्छे से भरें, उसमें हवा बिल्कुल एयर नहीं रहनी चाहिए। इस तरीके से दाब दाब करके अचार को रखा, रखना है। मैंने थोड़ा सा अचार बनाया है, लेकिन हम आपको इस, कुछ इस तरीके से बताएंगे दबा करके रख कर के। तो दोस्तों ये हमारा अचार बन कर के तैयार हो गया है। यदि आपको हमारे इस achar ki recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, कमेंट्स करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना एकदम ना भूलें। दोस्तों वीडियो देखने के लिए तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। अगले वीडियो में फिर हम मिलेंगे, तब तक के लिए bye bye and take care.